असलाम ओलेकुम रह्मत वर्गातभु तबू कैसे दोस्तों अल्दा के फजल करम से अच्छे होंगे आई आज हम बनाते हैं चिकन पॉकेट तो चिकन पॉकेट बना रहे हूं बनाने के लिए यह मैंने मैदा ली हूं और मैदे में ये डाल रहे हूं ठोड़ा सा अच्छे से पहले इसको आटे को मिक्स करके लेना है मैय दे को तोड़ा ठोड़ा पानी डाल के हमें आटे को गुं लेना है जैसे हम रोटी के लिए आटा गुंते हैं इस तरीके से हमें आटा गुं लेना है अच्छा सा हमें डो बनाना है इसका और फिर आदे गुंटे के लिए हमें इसको ढखके रखना है यह दिखिए यह हमारा आटा बूंदे गया अभी हमें इसको थोड़ा सा तेल लगा के अच्छा से तील लगा के हमें इसको ढखके रख देना है यह दा शिफा एक प्लेटला ढखने के लिए आटे को अधी घंटे के लिए मैं रख देक्यों अभी हमें चिकन पॉकिट का भी सब्सक्त मसाला चिकन हमें तयार करना है चिकन पॉकिट बनाने के लिए यह दिखिए मैंने चिकन उबाल ली हूँ और उसमें डालने के लिए यह दिखिए शिम्ला मिर्च बारिक से कट कर लिए है हरी प्यास यह हरी मिर्चें पत्ता गोवी को बारिक चौप कर लिया है यह कोत्मीर है अभी इन सब चीजों को हमें करना है फ्राई अब यह सब सब प्राई कर गए है इसके लिए मैंने यह चमज तेल डाली है एक से दो चमज हमें तेल डालना है इसमें अब यह हमारा तेल गरम होगा तो एक एक सबजी हमें डालना है यह हमारा तेल अच्छी से गरम हो गया है अभी हम इसमें दालेंगे शिमला में यह हमारा पत्ता गोडी और यह हरी मिल्चें यह हरी प्याज और यह कोट मीध और हम इसमें दालेंगे थोड़ा सा नमक यह हमारा जाएगा अद्रकलस सन पेश्ट यह थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर यह जाएगा हमारा इस चमच धनिया पाउडर अभी हमें इससे अच्छी से मीक्स करना है प्राइ कर लेना है हलका सा आये घूब सब्सक्ष्ट घॉए इससे प्राइप़ दüst स Keys और है नहीं हजड़ right ढे इससे खबस्योशन पालें खांड़ आब ड़ो और हम आरेंगल और है जोवस्टे प्रासतों स्टावD यह हमारी सब्जिया अच्छी से अच्छी प्राई हो गई है अभी हमें इसी में जो तालना है रेशा किया हुआ हमारा चिकन अच्छी से मिक्स करना है इसे हिसमें पानी शूटा है कि अच्छी से मिक्स करके और इसको थोड़ा है अर्ज हम टायम तक में फ्राई करना चिकन को भी सब्जियों के साथ राइख लेना हुआ है इस हमारा चुना है है कि आप जियार हो गया अभी हमें गैस को करना है और इसको ठंडा होने के लिए रग देना आटा होगया है अभी सोफ्ट यह मारा कितना सफ्ट हो गया मैं आदे घंटे के लिए इसको ढखे रख दिया था अभी इसके हमें पेड़े बनाना है यह कि यह हमें बनाने हें पेड़े इसके अचि सीस्की रोटी बे रहे अगो फिस नहीनगे जहाती है कि उत्व मैंसी कि एक उती आफ weg कि आफ़ एक नहीं कि उत्व मैं दंग यह हमने रोटी बेल ली और हमें इसको कट करना है यह आटिकट अपने एक रांग डप्ति में था लेगा यह इस तरीके से हमें दो पट्टी बनाना है यह हमारी बन गई दो पट्टी जाएं अब यह जो हमने दो तयार किया है यह अभी जाएगा हमारी पॉकिट में अभी हमें इसको पानी लगाना है और यह पॉकिटों में इस तरीके से मोड लेना है अभी हमारी पॉकिट तयार करिए ना किरेशे बराबर नहीं बनाई चिकन के एडियो चालू है अभी हमारी बराबर आई ना अभी हमारी कुछ जादा फूल रही है अच्छा बहुता इसा हाँ मतले नहीं यह हमारा फॉक्स है इससे हमको ऐसी डिजाइन बलाने है अच्छा बादा इस तूथ पित्की कार्डी से हमें इसको आर डिजाइन देना है अच्छा बादा इससे हमारे डिजाइन कितने अच्छी बन गई चिकन पॉक्ट यह हाथ इतने अच्छी इसके डिजाइन बनाई है यह देखिए यह अभी हमारा बन रहा है साभुदाना वड़ा इसमें हमने डाले हैं साभुदाना बटाटा उबाला हुआ हरी मिर्चे सेंग उबाल कर नहीं सेंग भून कर डालें और पुत्मीर नमक हरे मिर्चेन लस्वन यह सर डाल के हम इसके बना रहे हैं साबुदाना बड़ा यह देखिए यह भी हमारा तेल गरम हो चुका है अभी हमारे चिकन पॉकिट हमें अभी फ्राई करना है बिस्मिल्ला रह्मान रहीम यह देखिए यह हमारी चिकन पॉकिट माशालला च्छे से फुलने लगी है अगर वो फुल रही है तो समझो एक दम क्रेस्पी हो जाएगी यह कड़ाई छोटी है न इसलिए इसमें सरिफ चारी पॉकिट आ रही है हमें आराम से दिरे दिरे से स्लो गैस पे हमें इसको फ्राई करना है ताकि यह फुल गई न तो फटने का डर होता है तेल में फिर क्या सारा तेल अंदर चला जाएगा इदि कि माशा आलला चीसी फ्राई होगा अभी इसलिए भी इसलिए अभी इसलिए आप से जहन्म की आख से महफूस परमा आमीन एल्ला अर्श किस रुष्वाईयों से हमारी वालिदेन और पूरी उम्मत मुहमधिया की इफाज़त परमा आमीन चलिए अल्ला हाफीज हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में प्राउं झाल आमीन झाल झाल